झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को ओडिशा का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। वहीं इंद्रसेना रेड्डी नल्लू को त्रिपुरा का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। जमशेदपुर से अपना राजनीतिक शुरू करने वाले रघुवर दास पाँच साल मुख्यमंत्री रह चुके हैं। वहीं राज्य और भाजपा में कई बड़ी जिम्मेदारियां निभा चुके हैं। हालांकि वे पिछली बार विधायक का चुनाव हार गए थे। पुलिस अधिकारी ने बुधवार को बताया कि आरोपी महिला की पहचान कंधमाल जिले के गुटिंगिया गांव की पद्मिनी डांडिया के रूप में हुई। पुलिस ने महिला को मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया। उसने करीब चार साल पहले मजदूर राकेश डांडिया से शादी की थी। शादी के तुरंत बाद कुछ व्यक्तिगत विवाद के कारण उनके पति ने उन्हें और परिवार को छोड़ दिया था। रेलवे ने राष्ट्रपति मुर्मू के पैतृक स्थान के लिए पहली यात्री ट्रेन को मंजूरी दे दी है। ओडिशा के आदिवासी बहुल मयूरभंज जिले को दक्षिण पूर्व रेलवे क्षेत्राधिकार में रेलवे ने शामिल कर लिया है। अब इस जगह से कई नई ट्रेनें चलेंगी। इससे यात्रियों को सहूलियत तो होगी ही, साथ ही आदिवासी बहुल क्षेत्र का भी अच्छा विकास होगा। ओडिशा में दुर्गा पूजा के दौरान पंडालों या मेले में सैरसपाटे का मजा किरकिरा होने वाला है, क्योंकि मौसम विभाग ने बारिश होने की भविष्यवाणी कर दी है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने 23 और 24 अक्टूबर को बारिश होने का अनुमान लगाया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान ने पूजा आयोजकों को चिंता में डाल दिया है। ओडिशा में इन दिनों दुर्गा पूजा की धूम है। लोग गांव से शहरों में आ रहे हैं। शहरवासी भी निजी बसों के सहारे एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। ऐसे में प्राइवेट बस नहीं चलने की खबर से लोग काफी परेशान हैं। दरअसल प्राइवेट बस मालिक संघ सरकार की कई योजनाओं का विरोध करने के चलते यह फैसला लिया है। ओडिशा के कटक में सीबीआई ने रेलवे मटेरियल कंसाइनमेंट के वरिष्ठ मुंशी को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया। वरिष्ठ मुंशी प्रियरंजन बेहरा कटक डिवीजन में कार्यरत है। सीबीआई ने कटक बालियात्रा मैदान में रिश्वत लेते समय रंगे हाथ दबोचा। बताया जा रहा है कि एक वेंडर ने सीबीआई थाने में शिकायत की थी। उसी आधार पर सीबीआई ने योजनाबद्ध तरीके से अपने जाल में फंसाया। तेलंगाना के अलावा ओडिशा में दुर्गा पूजा के पर्व पर नौ दिन स्कूल बंद रहेंगे। राज्य सरकार ने घोषणा की है कि प्रदेश में 20 से 29 अक्टूबर 2023 तक शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। ऐसे में यहां के छात्र छात्राओं को भी लंबे दिनों की छुट्टियां मिल रही हैं।
हालांकि इस दौरान स्टूडेंट्स को सलाह दी जाती है कि वे समय निकालकर पढ़ाई भी करते रहें। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री ओडिशा के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। इससे पूरे भाजपा समर्थकों में खुशी का माहौल है। रघुवर दास को बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। औपचारिक रूप से रघुवर दास को मिली इस नई जिम्मेदारी की घोषणा रात में आई हो, लेकिन प्रधानमंत्री ने उन्हें दोपहर ही फोन लगाया था और कहा था कि आपको नई जिम्मेदारी सौंप रहा हूं। राजस्थान इलेक्शंस 2023 गहलोत ने कहा, मैं पद छोड़ना चाहता हूं, लेकिन पद मुझे नहीं छोड़ रहा है। उन्होंने दावा किया कि देश के किस मुख्यमंत्री में ऐसा कहने की हिम्मत है। वहीं सीएम उम्मीदवार की घोषणा में देरी के सवाल पर गहलोत ने कहा, चयन प्रक्रिया को लेकर विपक्ष का दर्द ये है कि कांग्रेस पार्टी में कोई मतभेद क्यों नहीं है। शिवराज सिंह ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए सवाल किया कि क्या श्मशान घाट में पूजा कराने से प्रदेश का और जनता का भला होगा। मुझे यह सब देखकर तकलीफ के साथ साथ आश्चर्य भी होता है कि विपक्ष को अपने ऊपर भरोसा ही नहीं है। इन्होंने सिर्फ जनता को लूटा और बर्बाद किया है। कांग्रेस ने योजनाएं बंद करने का पाप किया है। पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह के पास चार दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए की संपत्ति है। इसमें दो दशमलव नौ दो लाख रुपए नकद व अन्य शामिल है। उनकी पत्नी वीणा सिंह के नाम एक दशमलव दो एक करोड़ रुपए की संपत्ति है। इसके अलावा कुटुंब बेटा भू के नाम दो दशमलव पाँच तीन करोड़ की संपत्ति अलग है। नामांकन फॉर्म के साथ चुनाव आयोग को दिए गए शपथ पत्र के मुताबिक उनके बैंक खाते में तीस दशमलव चार पाँच लाख रुपए हैं। कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना ईआरसीपी को लेकर पार्टी के जन जागरूकता अभियान के तहत शुक्रवार को दौसा जिले में एक जनसभा को संबोधित करेंगी। इस अभियान की शुरुआत पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोमवार को बारां में की। कांग्रेस के एक प्रवक्ता ने कहा कि पार्टी ईआरसीपी को राष्ट्रीय परियोजना घोषित नहीं करने के केंद्र के फैसले के विरोध में अभियान चला रही है। राहुल गांधी ने चंद्रशेखर राव पर हमला बोलते हुए कहा कि 10 साल बाद भी तेलंगाना के मुख्यमंत्री जनता से दूरी बनाए हुए हैं। तेलंगाना में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार होने का आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि राज्य में सारा नियंत्रण एक ही परिवार के पास है। राजस्थान असेंबली इलेक्शन 2023 दिल्ली में आयोजित एक संवाददाता सम्मेलन में जब सीएम अशोक गहलोत से सवाल पूछा गया कि सुनने में यह आया है कि अशोक गहलोत चाहते हैं कि सचिन गुट के उम्मीदवारों को टिकट न मिले तो इस परिस्थिति में पार्टी राजस्थान में कैसे चुनाव जीतेगी। इस सवाल को सुनकर अशोक गहलोत थोड़े गुस्से में दिखे और उन्होंने दिलचस्प जवाब दिया। इजरायल और हमास के बीच जारी युद्ध को लेकर केरल के राजनीतिक दलों और उनके नेताओं के अलग अलग विचार हो सकते हैं।
हालांकि केरल के एक साधारण से शहर कन्नूर से इजरायल का गहरा नाता है। शहर की एक परिधान इकाई में सैकड़ों दर्जी पिछले आठ साल से पूरी लगन से इजरायल पुलिस की वर्दी तैयार कर रहे हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि गाजा में उत्पन्न परिस्थिति को लेकर भारत चिंतित है। गाजा में भारतीयों के फंसे होने के सवाल पर बागची ने कहा कि वहां गाजा पहले तकरीबन चार लोग थे, लेकिन अभी स्पष्ट आंकड़े नहीं हैं। उन्होंने कहा कि गाजा में स्थिति ऐसी है कि वहां से लोगों को निकालना थोड़ा मुश्किल है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को फलस्तीन के राष्ट्रपति महमूद अब्बास से फोन पर बात की। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने युद्धग्रस्त गाजा के अल अहली अस्पताल में हुई नागरिकों की मौत पर संवेदनाएं व्यक्त की। पूर्व प्रधानमंत्री और जद सेक्युलर प्रमुख एच डी देवेगौड़ा ने कर्नाटक इकाई के अध्यक्ष सीएम इब्राहिम को पार्टी से निष्कासित कर दिया। हालांकि सीएम इब्राहिम का कहना है कि देवेगौड़ा के पास यह अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि मुझे अध्यक्ष पद से हटाना संभव नहीं है। पार्टी संविधान के मुताबिक एक तिहाई को मुझे नोटिस देना होगा, बैठक बुलानी होगी और बैठक में मेरे खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित करना होगा। लगातार दो सत्र से शेयर बाजार में गिरावट दर्ज हुई है। आज भी शेयर बाजार में सेंसेक्स और निफ्टी लाल निशान पर बंद हुए हैं। वहीं डॉलर के मुकाबले रुपया भी गिरावट के साथ बंद हुआ है। शेयर बाजार में गिरावट वैश्विक बाजारों में कमजोर रुझानों और विदेशी फंड आउटफ्लो की वजह से हुआ है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने गुरुवार 19 अक्टूबर को इजरायल का दौरा किया। इस दौरान सुनक ने इजरायल के अधिकारों का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि ब्रिटेन 7 अक्टूबर को इजरायल पर हमास के हमले के बाद अंतर्राष्ट्रीय कानून के अनुरूप खुद की रक्षा करने और हमास के खिलाफ लड़ने के इजरायल के अधिकार का समर्थन करता है। गुड़ को नेचुरल स्वीट के रूप में जाना जाता है। यह न सिर्फ खाने में स्वादिष्ट होता है, बल्कि सेहत के लिए भी काफी फायदेमंद होता है। अगर आप रोजाना खाने में चीनी की बजाय गुड़ शामिल करते हैं तो इससे सेहत संबंधी कई समस्याएं दूर हो सकती हैं। तो चलिए जानते हैं पोषक तत्वों से भरपूर गुड़ खाने के हैरान करने वाले फायदे। आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप 2023 के सत्रहवें मैच में बांग्लादेश और भारत का आमना सामना हो रहा है। इस मैच में बांग्लादेश टीम ने पहले बैटिंग करते हुए दो सौ छप्पन रन बनाए और भारत को जीत के लिए दो सौ सत्तावन रन का लक्ष्य दिया। इस मैच में टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने बांग्लादेश के खिलाफ खेले जा रहे मैच में 25 रन बनाते ही एक बड़ा रिकॉर्ड हासिल किया। आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप 2023 के सत्रहवें मैच में बांग्लादेश ने भारत को जीत के लिए दो सौ सत्तावन रन का टारगेट दिया है।
बांग्लादेश के खिलाफ मैच के शुरुआत में भारतीय गेंदबाजों को विकेट तलाशने के लिए काफी संघर्ष करना पड़ा था, लेकिन तिरानवे रन के स्कोर पर पहला विकेट गिरने के बाद भारत की गेंदबाजी और फील्डिंग ने कमाल का प्रदर्शन दिखाया। खिलाफ शुरुआत में संघर्ष करने के बाद टीम इंडिया के गेंदबाजों ने धमाकेदार वापसी की। Sri Lanka cricket SL versus NED ने गुरुवार को इसकी पुष्टि करते हुए घोषणा की। श्रीलंका क्रिकेट ने कहा कि एंजेलो मैथ्यूज और दुष्मंथा चमीरा ट्रैवलिंग रिजर्व के रूप में टीम में शामिल होंगे। चयनकर्ताओं ने यह निर्णय यह सुनिश्चित करने के लिए लिया है कि टीम के पास मौजूदा सदस्य की चोट जैसी आकस्मिकताओं का सामना करने के लिए रिप्लेसमेंट होने चाहिए। बांग्लादेश के ओपनर लिटन दास ने भारत के खिलाफ वर्ल्ड कप 2023 के सत्रहवें मैच में शानदार अर्धशतक जमाया। लिटन दास ने ओपनर तांजिद हसन के साथ बांग्लादेश के लिए रिकॉर्ड साझेदारी भी की। लिटन दास ने भारत के खिलाफ वर्ल्ड कप में पहला अर्धशतक जमाया। मौजूदा टूर्नामेंट में लिटन दास ने दूसरा अर्धशतक जमाया। लिटन दास ने पारी में सात चौके लगाए। भारत और बांग्लादेश के बीच वर्ल्ड कप 2023 का सत्रहवां मैच पुणे के एमसीए स्टेडियम में खेला जा रहा है। दर्शकों के बीच इस मुकाबले को लेकर जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। पुणे में 27 साल के बाद वर्ल्ड कप का मैच खेला जा रहा है। यहां उन्नीस सौ छियानवे वर्ल्ड कप में आखिरी मैच केन्या और वेस्टइंडीज के बीच खेला गया था। एक्ट्रेस पूजा हेगड़े इन दिनों सोशल मीडिया पर अपनी हॉट और बोल्ड वीडियो शेयर कर इंटरनेट का पारा बढ़ा रही हैं। अब एक बार फिर एक्ट्रेस ने इंस्टाग्राम पर मोनोकिनी में बोल्डनेस का तड़का लगाते हुए अपना वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में उनका हॉट और किलर लुक देखने को मिल रहा है। कई हॉलीवुड एक्ट्रेसेज ऐसी हैं जिनको देखकर लगता है कि यह अमेरिकन या ब्रिटिश एक्ट्रेसेज होंगी, मगर असल में उनकी जड़ें इजरायल तक जाती हैं। इन अभिनेत्रियों ने हॉलीवुड में अपने काम से ऐसी छाप छोड़ी है कि दुनिया भर में बड़ी पहचान कायम कर चुकी हैं। इनमें सबसे मशहूर नाम गल गदोत और नैटली पोर्टमैन हैं। साउथ फिल्म लियो की रिलीज का फैंस बड़ी ही बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। ऐसे में गुरुवार को सुपरस्टार थलापति विजय की लियो सिनेमाघरों में रिलीज हो गई। इस बीच लियो के पहले दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन लेटेस्ट आंकड़े सामने आ गए हैं, जिससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि विजय का जादू फैंस के सिर चढ़कर बोला है। बॉलीवुड फिल्म फुकरे तीन ने रिलीज के तीन सप्ताह बाद भी बॉक्स ऑफिस पर अपनी मजबूत पकड़ बनाए हुए है। इतने समय बीतने के बावजूद पुलकित सम्राट और ऋचा चड्ढा की फुकरे तीन ठीक ठीक कमाई करते हुए आगे बढ़ रही है। इस बीच फुकरे तीन के बाईसवें दिन कलेक्शन के ताज़ा आंकड़े सामने आए हैं।